हुआ हुआ है यह देखिए फ्रण्स मैंने और में इस नइहें खाते रूक च्ली फ्रेंट्स घसक्ते हैं इसे वह कर सकते हैं यह बहुत ही अच्छा होता है और रह तेसे बनती है किसी के लिए बहुत ही बणिया होता हैं इस federal deste तो तो दो आपने के तैयर कर लेते हैं उससे बनाने के लिए यह मैंने त्वेस्टिक्स ले लिया है इसको बनाने से पहले आप कुछ देर निकाल के रख दीजेगा और देखेए फ्रेंड्स इसको हम ऐसे निकाल लेंगे हैं और ऐसे फ्रेंड्स अपने सारे स्टिक्स हम इसमें से निकाल लेंगे इसको क्या कटते हैं काट लेते हैं यह एक ही की मोटा फ्रेंड्स काटेंगे रेसिपी इसकी बहुत सारी हैं सबके बनाने के तरीके भी अपने अलग अलग है सारे सोय आपको मैंने काट लिया है अब इसको में डीफ फ्राइख कर लेते हैं देखें आपको फ्राइख करने के लिए मैंने गैस पर कडहाई रख दिया है मेरा ओईल भी गर्म हो चुका है अब इसमें जितने सोय आपाएख आएंगे उतने मैं आड़ करूगी क्योंकि हमार और बढ़ियान फ्लेवर लाने के लिए बढ़ियान क्रिस्पी करने के लिए इसको मेडियम फ्लेम पे फ्राई कीजेगा थाई प्रेश्ट पर नहीं पायेगा और इसके परद्ट जो है वह अच्छे से खुलेंगे ने देखिए फ्रेंड्स एक तरफ यह फ्राइ हो चुक है इसको पलट देते हैं हम बिल्कुल आराम आराम से कीजिएगा अब आपको पता है वह फायदे मंद है और जो नौन विज नहीं खाते हैं उनके लिए रेसिपी बहुत ही टेस्टी है बहुत अच्छी है ऐसे तो हर कोई खा सकता है लेकिन जो नौन विज नहीं खाते हैं वह इसको खाए उनको बड़ा पसंद आएगा यह देखिए देखिए फ्रेंड्स सोया चाप मेरिनेट कर लेते हैं जिसके लिए बड़ा सबर्तन लिया है उसमें मैं अपने सारे चाप को डाल देती हूं फ्रेंड्स यह देखिए इसकी कितनी सुन्दर पर्तें खुल गई है यह देखिए सारी यह फ्राइब करने से यही फायदा होता मेरिनेट कर लेते हम फ्रेंड्स मैरिनेट करने के लिए मन पास दः गर की जमी दः हुए है देखिए दो से 3 टेबल स्पून मैंने लिया है रंस यह ब्लेक पेपर पाउडर मैंने लिया है थोड़ा सा बिलकुल हलका але हैं कि ब्रना यूपा जीरा लिया है मिल्कुल हलका सा है mos देखिए ! सब्सक्राइब भून होटाabakt कि वानißtुपी असली के तलफ कjor निया है और इन 치ली पाउडर बिल्कुल थोड़ा सा शबको क्या करेंगे आज शाष्च के में हैं पकि यह यह Marx तो हमारा बहुत ही अच्छा बनेगा सोयाचा फ्रेंड्स यह देखिए अब इसको ढखके एक तरफ रख लेते हैं और अपनी ग्रेवी बना लेते हैं यह देखिए फ्रेंड्स यह मैंने लसन प्याज और अद्रक और हरी मिर्च का पेस्ट बना रखा है और यह मैंने टमाटर के प्यूरी बना रखिए अब फ्रेंड्स सोयाचा आपकी ग्रेवी हम बना लेते हैं इसको तड़का मानने के त्यारी कर लेते हम कि यह के फ्रंण्स जिसक्रजाएं मैंने तो यह आपको फ्राइ किया था hvad उसमें तेल गरम है अलरडी यह मैंने ने दो लॉंस एक starters ऐ लह श्या दालशी और यह काले मतशी यह खड़े मसाले मैंने लिए हैं अब देखिए घर में बहुत अच्छा यह टीस्ट आएगा यह देखिए फ्रेंड्स यह मैंने प्याज लेसन वाली जो मैंने प्यूरी बना रहे थी इसको डाल दिया है अब इसको दो से तीन मिट फ्राइ करेंगे हम ताकि जो प्याज का खच्छा पन है लेसन का खच्छा पन है वो खतम हो जाए यह देखिए फ्रेंड्स प्याज लेसन अद्रफ का पेस्ट था यह हमारा फ्राइग हो चुका है अब इसमें मैं टमाटर का प्यूरी आड्ट कर रही हूं इसको अच्छे से मिट्स करेंगे इसमें सौल्ट गरेंगे अच्छे से अपना पानी छोड़ दे मसाला अच्छे से फ्राइअ करेंगे उफ्रेंड्स शौल्ट आप अपने टेस्ट के अ करौडिंग्ड खीजिएग़ इसको तीन से चालमेट के लिए हम फ्राई करेंगे इसमें मसाले आड़ करेंगे हम से घन हमने ऑट्फथ अड़ दन्य पॉड्टर लिया है हादी हल्दी पॉड्टर लिया है मैंने ने फॉट्ट शिर्य पॉड्टर लिया है मैंने देख्या ऐसा खाना पसंद करें उस हिसाब से आप और अब वņदFT आप मिर्च एड़ कीजिएगा रेंस मिर्च से कलर भी बहुत अच्छा आता है और इसमें फोड़ा सा पानी आड़ कर देते ताके मारे मसाले अच्छा से फ्राई हो जाए थोड़ा सा गरम मसाला एड़ करेंगे हम अब मसालो को हम फ्राई होने देते हैं यह देखे फ्रेंड्स अमारे फ्राई हो चुके हैं अब मैंने मैरिनेट करके रखा तो स्वाय चाप उसको इसमें कर देती हूं इसको दो से तीम मिनट के लिए फ्राइ करें हैं अगर आपने मेरे इस चैनल को भी तर सब्सक्राइब नहीं किया है इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना बिलकुल मत भूलेगा ताकि आपको मेरे सारे नए वीडियो के नॉटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके एक से दो मिनट इसको फ्राइब करने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा पानी एड़ करूगी एक से दो मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स जिस वरतर ने मैंने मैरिनेट किया था उसी में से उसी में तोड़ा सा पानी मैंने ले लिया है और उसको आइड कर दे लिए पानी आइड कर दिया है अब इसको हम चार से पांच मिनट पकने देंगे फ्रेंड्स थाके ग्रेविया मारी अच्छे से सोयाचाप में घुज़ ज़िए इसको सर्विंग बाल में निकाल लेते हैं यह देखे फ्रेंड्स सोयाचाप बन के मेरा रेडी है यह बहुत ही टेस्टी और डिलिसिस बनाए फ्रेंड्स यह रेस्टोरेंट से भी ज्यादा अच्छा बनाए इसे बना के जरूर ट्राइए कीज़ेगा अपने घर में और मे यह रेसिपी कैसी लगी फ्रेंड्स फिर से मिलते हैं अपने अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए स्वास्त रहें और मस्त रहें